Hello friends, welcome to my channel Truth of Share Market. So discuss कर लेते हैं Nifty bank Nifty for first Feb 2024। कल बजट है एंड आज रात को आपको एफ ओ एम सी की मीटिंग की कॉन्फ्रेंस है ना। सो, दो दिन मीटिंग चल गई है एंड बारह तीस पे इनकी कॉन्फ्रेंस होगी जिसमें फेड के पोवेल से दुनिया भर की मीडिया क्वेश्चन आंसर करेगी एंड उनका क्या व्यू है, आगे की इकोनॉमी किस वे में देख रहे हैं, इन्फ्लेशन किस वे में देख रहे हैं, उस वे में मार्केट रिएक्ट करेगा यूएस का मार्केट। कल इंडियन इवेंट की बात करें तो बजट सेशन है इलेवन थर्टी, जैसे ही बजट आपके स्टार्ट होगा टेन ओ क्लॉक से, तो टेन ओ क्लॉक से इलेवन थर्टी तक मार्केट में मूवमेंट होंगे, अपसाइड डाउन साइड दोनों साइड मूवमेंट होते रहेंगे ना। बट उसमें होना क्या है, उसमें होगा ये कि आपका जो विक्स है वो डिके हो जाएगा, वो कूल ऑफ हो जाएगा एंड जो ऑप्शन की प्रीमियम है वो काफ़ी हद तक डिके हो जाएंगी, ऑलमोस्ट फिफ्टी फिफ्टी परसेंट, सिक्सटी सिक्सटी परसेंट, ठीक है। कल Nifty की एक्सपायरी भी है तो Nifty की प्रीमियम काफ़ी तेज़ी से डिके हो जाएंगी, बाकी भी forty percent to fifty percent decay होंगी, है ना, अदर प्रीमियम भी, क्योंकि विक्स की वजह से और बजट इवेंट की वजह से प्रीमियम अभी हायर साइड है। तो अगर हम छोटे ट्रेडर हैं या बिगिनर हैं तो फिर हम इलेवन थर्टी के बाद ही अपॉर्चुनिटी का वेट करें, क्योंकि उसके बाद मार्केट एक डायरेक्शनल व्यू में होगा, है ना। एक दो परसेंट अपने आप मूवमेंट दे देगा और आपका प्रीमियम छोटा होगा तो फिर इजीली पैसा बनेगा। बट अगर आप स्टार्टिंग में घुस गए और प्रीमियम बड़ा है तो मूवमेंट के बाद भी आपको दिक्कतें आनी है ना। तो थोड़ा सा इन चीज़ों को समझ के चलना, कोशिश करना कि ये डिके के बाद आप एंटर करें, और अगर आप पहले एंटर कर रहे हैं तो विद स्ट्रेटजी, यानी कुछ बाय किया है तो कुछ सेल ज़रूर करना है ना। गैप अप के चांसेस ज़्यादा हैं क्योंकि Option Chain कुछ इस टाइप से बिल्ड हुई होके आई है, या फिर बिग प्लेयर की डेटा जो है वो इस टाइप से बिल्ड हुए हैं कि हाँ चांसेस ये है कि गैप अप होगा मार्केट एंड उसके बाद इलेवन थर्टी तक मार्केट डिके कराएगा एंड उसके बाद फिर मूवमेंट देगा। चलो स्टार्ट करते हैं, हम किस वे में ट्रेड करेंगे। First of all this video is only for education purpose. यहाँ मेरा Telegram link and WhatsApp number given है, सो प्लीज़ ज्वाइन कर लें। मैंने अपने Telegram link पे व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक भी दिया है, तो आप चाहें तो उसे ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। वहाँ पर हम लर्निंग एंड जो भी मेरे व्यू रहेंगे या मेरी ट्रेड रहेंगी उनको शेयर किया करेंगे, ठीक है। सो चलो स्टार्ट करते हैं। First of all big player data, big player data की बात करूं तो कैश मार्केट में आज दोनों ने बाइंग की है, तो यहाँ पर एक पॉजिटिव सिनेरियो देखने को मिल रहा है, ठीक है। बट हाँ, ओवरऑल चीज़ें जो होंगी वो बजट के बाद ही डिसाइडिव होंगी कि हाँ डिसीजन क्या है कि इन्हें बाय करना है सेल करना है, ये छोटा मोटा चलता रहेगा। बजट के बाद बाद अगर लगातार मान लो तीन चार दिन बाय करें तो फिर ये काफ़ी बुलिश चीज़ें सोच के चल रहे हैं आगे ना। इंडेक्स फ्यूचर की बात करूँ, छोटी सी बाइंग है एंड स्टॉक फ्यूचर की बात करें तो सैंतीस सौ करोड़ की बाइंग है।
ये भी इंडिकेशन हमें क्या दे रहा है कि गैप अप के चांसेस हैं, ये भी पॉजिटिव डेटा को इंडिकेट कर रहा है। इंडेक्स ऑप्शन की बात करूँ, बासठ हज़ार करोड़ की सेलिंग की है, so that is also sideway to bullish data. तो डेटा की बात करूँ तो डेटा हमारा साइडवे टू बुलिश है, है ना। बट दिक्कतें क्या है, क्या हम बुलिश ट्रेड लेने, बुलिश ट्रेड लेने में दिक्कतें क्या है ना, अगर आप समझेंगे तो प्रीमियम इतना हायर साइड है। Nifty की अगर बात करूँ, एटीएम के प्राइस 160 150 के अराउंड चल रही है, यानी अगर Nifty वन परसेंट ऊपर भी जाता है तो भी उसमें ज़्यादा पैसा बनेगा नहीं। तो इस चीज़ को समझ के चलना कि जहाँ हम बीस पॉइंट तीस पॉइंट अगर Nifty चलता है तो हमारी प्रीमियम बढ़ने लगती है, वहाँ आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी कल एक्सपायरी के दिन, ठीक है। तो इस, इस वे में आपको समझ के चलना है। विक्स की बात करूँ, ये भी कूल ऑफ हुआ है थोड़ा सा आज, जबकि कल आपकी बजट सेशन है, तो यहाँ पर भी पॉजिटिविटी देखने को मिल रही है। तो सब जगह पॉजिटिविटी है। बट हाँ, बजट के बाद क्या मार्केट अगेंस्ट रिएक्ट कर सकता है? बिल्कुल ही इन्होंने पॉजिटिव डेटा बिल्ड किया है। जैसे बजट इनको लगा नेगेटिव है और यूएस का डेटा नेगेटिव आया, तो फिर ये क्या करेंगे, आप खुद कोस्ट टू कोस्ट निकल जाएंगे एंड नेगेटिव डायरेक्शन में अपना ट्रेड इनिशिएट कर देंगे, हम वहीं फंसे रहेंगे और ये अच्छा खासा प्रॉफिट भी कमा लेंगे। तो 80% सब चीज़ें बुलिश हैं, बट हाँ 20% ये क्या करते हैं, अगर इनको कुछ नेगेटिविटी दिखी तो ये साइडवे मार्केट में अपना डेटा निकाल देंगे, अपनी जो पोजीशंस हैं उन्हें निकाल देंगे और मार्केट काफ़ी नीचे फॉल करेगा, साथ में ये सेलिंग पोजीशन भी बना लेंगे। तो इस वे में आपको थोड़ा सा समझ के चलना है, लेवल वाइज ही हमें स्टडी करनी है। और कल थोड़े टारगेट बड़े लेके चल रहे हैं हम, क्यों लेके चल रहे हैं, क्योंकि बजट का मूवमेंट है। बट हाँ, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ इलेवन थर्टी तक वेट करना आराम से, उसके बाद आप ट्रेड के बारे में सोचना। तो ये हो, इससे क्या होगा, ऑप्शन डिके से आप बच जाएंगे। अगर बात करूँ ट्वेंटी वन सेवन एट्टी के ऊपर जाता है तो twenty one nine thirty and twenty two one thirty one twenty तक के टारगेट इजीली देखने को मिलेंगे अगर बुलिशनेस कंटिन्यू रही है ना। तो और अगर बियरिश कब होना है, ट्वेंटी वन सिक्स थर्टी के नीचे हम बियरिश होंगे for the target of twenty one four eighty first target रहेगा एंड सेकंड टारगेट हमारा ट्वेंटी वन टू फोर्टी रहेगा। ये टारगेट बड़े क्यों हैं, क्योंकि बजट का है इम्पैक्ट और बजट के बाद एक डायरेक्शनल मार्केट को बिहेव करना चाहिए, इसलिए हम ये सोच के चल रहे हैं ना। तो ये ज़्यादा बड़े टारगेट भी नहीं है, इतना मार्केट मूवमेंट दे देता है बजट वाले दिन, ये कम ही है ना। किसी दिन तो साढ़े तीन चार परसेंट भी चला गया था पिछले से पिछले बजट, तो ये ज़्यादा बड़े टारगेट्स नहीं है, है ना। चलो अब हमारा एसएल जो रहेगा वो क्या रहेगा, अगर हम सात सौ इकहत्तर के ऊपर बुलिश हो रहे हैं तो हमारा एसएल हमारा इक्कीस सात सौ का रहेगा, और अगर हम छः सौ अड़तीस के नीचे बियरिश हो रहे हैं तो हमारा एसएल इक्कीस सात सौ बीस का रहेगा। ये चीज़ें हमें याद रखना है, एसएल भी थोड़े बड़े रहेंगे और टारगेट भी बड़े रहेंगे। बट हाँ, डायरेक्शनल व्यू कब मिलेगा हमें, इलेवन थर्टी ए एम के बाद, यानी जैसे ही आपका बजट सेशन ओवर हो जाएगा उसके बाद आपको क्लियर डायरेक्शन मिलेगा।
तो वेट करना, एसएल भी देना और कहाँ बियरिश होना है कहाँ बुलिश होना है वो डिस्कशन हमारा हो चुका है। bank-nifty की बात करें, bank-nifty कहाँ होगा तो छियालीस दो सौ का लेवल जैसे bank-nifty क्रॉस करता है आफ्टर इलेवन थर्टी करेगा तो नो डाउट फिर काफ़ी अच्छा आपको मूवमेंट देखने को मिलेगा। कहाँ तक? फर्स्ट टारगेट आपको मिलेगा सैंतालीस हज़ार, ठीक है। सेकंड टारगेट मिलेगा आपको अड़तालीस हज़ार, हज़ार हज़ार पॉइंट के मूवमेंट bank-nifty ईजीली दे देगा आपको अगर ये सब चीज़ें बुलिश हुई तो, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें बियरिश कब होना है तो पैंतालीस आठ सौ पचास के नीचे हम बियरिश होंगे, वो भी कब? इलेवन थर्टी के बाद। और कहाँ हमारा टारगेट रहेगा? पैंतालीस दो सौ फर्स्ट टारगेट और चौवालीस पाँच सौ सेकेंड टारगेट रहेगा। सो ये हमारे टारगेट रहेंगे। मैं इलेवन थर्टी बार बार क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि वहाँ पर जब आपको प्रीमियम मिलेंगी वो डिके होने के बाद मिलेंगी, ठीक है। तो काफ़ी हद तक आपका लॉस कम हो जाएगा। नहीं अदरवाइज़ क्या होगा, अभी अगर प्रीमियम बाय कर लो, मान लो कॉल बाय करेगा छः सौ का, थोड़ा बहुत भी साइड में हुआ ना तो इलेवन थर्टी तक वो छः सौ की प्रीमियम तीन सौ आ जाएगी, तब आप उसको होल्ड नहीं कर पाओगे, आप ऑलरेडी आधा पैसा गंवा चुके होंगे, है ना। तो वहाँ पर क्या है, आपका जो दिमाग है वो सही से वर्क नहीं करेगा, है ना। तो इसलिए हमें कब करना है, इलेवन थर्टी के बाद करना है, आराम से करना है। एक दो ट्रेड लेनी होती है और अच्छा प्रॉफिट कमाना होता है। ये, ये आपका अप्रोच होनी चाहिए, ना कि ट्रेड पे ट्रेड लेनी है ना। So that is your target. SL की बात कर लेते हैं, अगर दो सौ के ऊपर जाता है तो फिर आपका पैंतालीस आठ सौ पचास एस एल रहेगा और आठ सौ पचास के नीचे जाता है तो छियालीस दो सौ आपका एस एल रहेगा, ठीक है। टारगेट काफ़ी अच्छे हैं, आई होप मिल जाएंगे, ठीक है। Option Chain देख लेते हैं, इक्कीस सात सौ पच्चीस, इक्कीस सात सौ पच्चीस में मार्केट बंद हुआ है। देखो यहाँ पर एक और चीज़ जो निकल के आ रही है, in the money call writers निकला है, मतलब गैप अप के चांसेस ज़्यादा हैं, ठीक है। गैप अप मार्केट होने के फिराक में है कि मार्केट थोड़ा गैप अप होगा क्योंकि in the money put writer बैठा हुआ है, गैप अप होगा तो ये ऑलरेडी निकल चुका है, ठीक है। तो आपको मार्केट में गैप अप देखने को मिल सकता है। अब बात कर लेते हैं कहाँ हमें सेल ऑफ करना है, कहाँ हमें बाय करना है। तो आपको कहीं भी सेल ऑफ नहीं करना कल, यानी सेल ऑन राइज या बाय ऑन डिप नहीं करना कल, ठीक है। इन चीज़ों का आपको याद रखना है क्योंकि कल आपके ना Option Chain की चीज़ें काम आएंगी, ना कल आपका कुछ भी, यानी जो भी आपके सपोर्ट रेजिस्टेंस है वो वर्क करेंगे। अगर मार्केट ट्रेंडिंग हुआ तो वो हर सपोर्ट रेजिस्टेंस को ब्रेक करता हुआ चला जाएगा और हर Option Chain की जो भी ये प्रीमियम है उनको ब्रेक करता चला जाएगा और फिर लास्ट में जाके एक रेंज में फंस जाएगा और वहाँ पर एक्सपायर हो जाएगा, ठीक है। तो कल हम क्या करेंगे, कल हम पहले दिन पहली बार ये नहीं करेंगे कि राइज पर सेल कर दें या फिर बॉटम पे बाय कर लें, कल नहीं करेंगे, चाहे वहाँ से कितना भी बाउंस करे या ऊपर से कितना भी सेल ऑफ हुआ है, बट ये चीज़ें वैलिड नहीं है क्योंकि बजट वाले सेशन में ये चीज़ें काम नहीं करेंगी। तो आपको केवल ये रखना है कि बाईस हज़ार हमारा रेजिस्टेंस है और इक्कीस पाँच सौ आपका सपोर्ट है, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो बाईस हज़ार हमारा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, इक्कीस पाँच सौ हमारा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। पाँच सौ टूटा तो फिर क्या ये इक्कीस हज़ार पहुँच जाएगा? बिल्कुल पहुँच सकता है। और बाईस हज़ार टूट गया और उसके ऊपर आधे घंटे रुक गया तो क्या ये बाईस चार सौ पहुँच जाएगा? बिल्कुल पहुँच सकता है ना। तो इन चीज़ों का ध्यान रखना, जब तक ये नहीं टूटे आगे की उम्मीद नहीं करनी। बट हाँ, जब ये टूटेंगे तो हम नेक्स्ट टारगेट के बारे में सोचेंगे। फर्स्ट टारगेट हमारा या तो ये रहेगा या फिर ये रहेगा, ठीक है, क्योंकि साढ़े सात सौ पे ढाई सौ पॉइंट का मूवमेंट बड़ी चीज़ नहीं है, वन परसेंट मूवमेंट होता है ना, तो वो बड़ी चीज़ नहीं है। उसके बाद अगर उसके ऊपर जाता है तो दो परसेंट तीन परसेंट तक मूवमेंट मिल जाते हैं। सो इसमें मैं आपको प्लान करना है। Bank-nifty की Option Chain देख लेते हैं। Bank-nifty की आज एक्सपायरी हुई है तो ज़्यादा Option Chain बिल्ड नहीं हुई, बट हाँ छियालीस हज़ार पर मेजर Option Chain है और हर पाँच सौ पॉइंट पे आपकी और थोड़े बहुत सपोर्ट थोड़े बहुत रेजिस्टेंस है। ज़्यादा कुछ यहाँ पे भी बिल्ड नहीं हुआ, थोड़े यहाँ से एग्जिट हुए हैं और इन द मनी बैठे हुए हैं, तो गैप अप के चांसेस यहाँ पर भी हैं, बट हाँ हर 500 पॉइंट पे बैठे हुए हैं। तो अब नेक्स्ट अगर हमारा जो रेजिस्टेंस मिलेगा वो हमें पाँच सौ पे मिलेगा, बट वहाँ पे भी अगर आप देखेंगे तो पाँच लाख से भी कम राइटर्स बैठे हुए हैं। तो मेजर जो रेजिस्टेंस हमें मिलेगा वो हज़ार पॉइंट में मिलेगा, यानी छियालीस हज़ार के बाद सैंतालीस हज़ार और सैंतालीस के बाद अड़तालीस हज़ार। नीचे की साइड नो डाउट पाँच सौ पॉइंट पे आपको सपोर्ट मिलेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ आठ लाख बैठे हुए हैं और इससे नीचे पाँच सौ पर यानी पैंतालीस चौवालीस हज़ार पर वहाँ पर भी अच्छा सपोर्ट है। तो आई होप यहाँ तक चीज़ें क्लियर होंगी। रेजिस्टेंस सपोर्ट कहाँ मिलेगा Bank-nifty में या मूवमेंट कितना हो सकता है, ठीक है। Buy on dip sell on rise नहीं करेंगे कल, ना Bank-nifty में ना Nifty में, किसी में नहीं करना हमें, ठीक है। सो अगर लास्ट अगर आपको फिर भी करना है तो अड़तालीस हज़ार पर पी और चौवालीस पाँच सौ पर सी, ये एक छोटा सा अटेम्प्ट आप कर सकते हैं। बट हाँ प्रीमियम बहुत तेज़ी से डिके होंगी तो थोड़ा अवॉइड करना चाहें तो बहुत अच्छी चीज़ है। एट्टी परसेंट टाइम्स आप इस चीज़ से बचेंगे, है ना। तो इनको इलेवन थर्टी के बाद जब डायरेक्शनल व्यू हो तभी हमें ट्रेड करना है, ज़बरदस्ती की ट्रेडों में नहीं फंसना। एक दो ट्रेड अच्छी मिल जाएंगी, बहुत अच्छा पैसा बनेगा, बट अगर ज़बरदस्ती की ट्रेड में फंसेंगे तो फिर कुछ नहीं बनना, लॉस में ही निकलोगे, ठीक है। सो प्लीज़ ट्राई करना कि हम कोशिश करें कि बजट सेशन ओवर होने तक, थोड़ा डिके होने तक हम वेट कर सकें। तो कल का दिन क्या है, वेट करना इंपॉर्टेंट है एंड देन ट्रेड करना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो वेट नहीं किया, ट्रेड किया तो लॉस होगा, और अगर वेट कर लिया और लास्ट में ट्रेड नहीं किया तो फिर मज़े नहीं आएंगे ना। तो वेट करना है, ओवर हो जाए, थोड़ा कंसोलिडेशन हो जाए, उसके बाद ट्रेड लेना जब डायरेक्शनल व्यू बने। आई होप यहाँ तक चीज़ें क्लियर होंगी। क्लियर हैं तो please like and comment. Thank you.